सो हेलो बच्चा लोग, welcome back. सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझते हैं कि LC oscillation का जो ये वीडियो है वो हम लोग दो प्लेलिस्ट में डालते हैं। एक आपका जाने वाला है phd series के प्लेलिस्ट में, ये हमारा एक बहुत ही पॉपुलर सीरीज है जहां पे हम लोग वैसे वैसे कॉन्सेप्ट को अच्छे से डिटेल में समझते हैं जो आपकी प्रॉब्लम है, जहां पे बच्चे फंसते हैं। तो इस प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, आप उसको जाके देख सकते हैं और आपको बहुत अजीब लगेगा और अच्छा भी लगेगा कि जो आपके डाउट्स है वो वहां पे है प्रेजेंट वीडियो उसका। दूसरा जो है Alternating current का, ये आपका एक टॉपिक है, तो AC का जो प्लेलिस्ट है उसमें भी इस वीडियो को डाल दिया जाएगा। ठीक है, रिकमेंडेड है कि आप इस वीडियो को 1.5 या 2x speed पे देखें ताकि आप कम समय में ज्यादा ज्ञान एब्जॉर्ब कर सकेंगे। चलिए, तो यहाँ पे बहुत ही एक छोटी सी कहानी की तरह हम लोग समझते हैं कि LC oscillation में मेन मुद्दा क्या है। LC oscillation is basically a story of एक इंडक्टर एंड कैपेसिटर जिसको हम आपस में कनेक्ट कर देते हैं और उस सर्किट में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है, हम ऐसा एज्यूम करते हैं। तो वैसे सिचुएशन में आपका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी होता है और मैग्नेटिक एनर्जी होता है वो आपस में बस ऑसिलेट करता रहता है। अच्छा, इसका मतलब इस टॉपिक को पढ़ने के लिए दो ही कॉन्सेप्ट आपके लिए प्री रिक्विजिट है। पहला कि अगर आपके पास एक कैपेसिटर है और उस कैपेसिटर पे कोई चार्ज क्यू है तो इस दो प्लेट्स के बीच में आपको इलेक्ट्रिक फील्ड होता है और उसी को हम लोग यहाँ पे कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी, जिसका फॉर्मूला आपको होता है Q square by two C. और दूसरा जो हमारा एनर्जी होता है that is your inductor वाला, अगर इसमें कोई करंट I आपको फ्लो कर रहा है so this energy is equal to half L I square, right. अच्छा, अब यहां पे हम लोग टॉपिक को शुरू करते हैं। मान लीजिए ये आपको सिर्फ एक सिचुएशन लिया जा रहा है कि समय शून्य पे आपका ये जो कैपेसिटर है उस पे चार्ज कैपिटल क्यू है और इस वाले प्लेट पे माइनस क्यू है, राइट। और इस समय इस पूरे सर्किट में कोई भी करंट नहीं फ्लो कर रहा है, यानी कि this is the maximum charge possible on this capacitor. अब आपने जैसे ही इस सर्किट को क्लोज किया वैसे ही आप देख सकते हैं कि ये जो चार्ज है यहां से आपको फ्लो करना शुरू कर देगा। Follow this red dot, anti clockwise direction में आपका बेसिकली करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा और एक ऐसी सिचुएशन आएगी कि करंट फ्लो करते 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 यहां पे आपको चार्ज जो है वो गायब हो चुका होगा, which means the entire electrostatic energy has been converted into magnetic energy. अब ये प्रोसेस आपको अभी और जारी रहेगा। अब क्या होगा, अब यही जो है आपका चार्ज फ्लो करते करते अब इस वाले प्लेट पे एक ऐसा टाइम आएगा जब इस वाले प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज क्यू हो जाएगा और इस वाले प्लेट पे नेगेटिव चार्ज क्यू होगा। तो डिफरेंस क्या देखा है, पोलैरिटी चेंज हो चुका है। अभी यहां पे माइनस क्यू था, अब इस वाले प्लेट पे प्लस क्यू है। ठीक है, अब ये कहानी आपको दोबारा से शुरू होगा लेकिन रिवर्स डायरेक्शन में। अब ये वाला प्लेट आपको पॉजिटिव चार्ज है, अब आपका चार्ज यहां से दोबारा से रिवर्स डायरेक्शन में फ्लो होगा और एक ऐसा मोमेंट आएगा जब आपका सर्किट में मैक्सिमम करंट रहा होगा और अब वो क्लॉकवाइज रहेगा।
क्लियर है? इसके बाद आपका जो फाइनल डायग्राम बनेगा जहां पे आपका एक साइकिल कंप्लीट हो जाएगा, वो वापस से इनिशियल वाला ही फोटो आपको दोबारा से आ जाने वाला है, which means हमारा एक साइकिल कंप्लीट हो गया है। एक साइकिल अगर कंप्लीट हो जाता है तो हम उसे क्या बोलेंगे? एक टाइम पीरियड, राइट। इसका मतलब, इसका मतलब ये है, हम आगे जाके भी देखेंगे कि ये जो आपका चार्ज का वेरिएशन है ना, ये आपको साइनोसॉइडल फंक्शन होता है। तो एक बात जो आपको अभी से ही रिटेन कर लेनी है अपने दिमाग में कि भैया समय शून्य पे ऐसी कहानी होती है। इसके बाद ये वाली जो आपको इमेज है ये कब क्रिएट होती है? ये आपको होती है at small t is equal to capital T by four पे, जहां पे कैपिटल टी आपका एक टाइम पीरियड है, यानी कि यहां से फोटो शुरू हुआ और घूमते घूमते फोटो वापस से वहीं पे पहुंच जाएगा, तो उसे हम एक कैपिटल टी कह रहे हैं। तो ये वाला फोटो आपको आता है टी बाई फोर पे, उसके बाद ये वाला T by two, three T by four and वापस से कैपिटल टी। ठीक है, तो यहां से हमें क्या-क्या चीजों को याद रखना है। सबसे पहला पॉइंट यह है कि आपका entire electrostatic energy entire magnetic energy में जब कन्वर्ट होता है तो टाइम लगता है कैपिटल टी बाई फोर। क्लियर है? अच्छा, आपका ये एंटायर इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी दोबारा से एंटायर इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी में जब कन्वर्ट होता है तो टोटल टाइम इन दोनों फोटो की जो बीच का है that is capital T by two. तो ये दो पॉइंट अपने को ध्यान में रखना है। ठीक है, अब यहां पे सर हमको जो चाहिए कि सर किसी जनरल टाइम टी पे अगर हमें चार्ज जानना हो तो, तो सर वो कैसे निकालेंगे? क्योंकि सर ये तो आप एक पर्टिकुलर टाइम की बात कर रहे हो, T by four, T by two, लेकिन कोई भी रैंडम टाइम पे अगर हमें चार्ज का इक्वेशन जानना होगा तो वो कैसे निकालेंगे? Very very important. तो मैंने बोला है कि चलिए मान लेते हैं, एक सिचुएशन ले लेते हैं कि समय शून्य पे इस समय आपका कैपेसिटर मैक्सिमम चार्ज था कैपिटल क्यू। ठीक है, मान लेते हैं किसी जनरल टाइम टी पे इसके ऊपर चार्ज स्मॉल क्यू है और उस समय सर्किट में कुछ करंट I भी है। तो एक बात तो हम लोग जानते हैं कि सर यहां पे सर्किट में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है, यानी कोई भी हीट लॉस एनर्जी लॉस नहीं होने वाला है। तो इस समय सर्किट का जो टोटल एनर्जी है that is your electrostatic plus your magnetic energy, तो वो सर लिखाएगा Q square by two C plus half L I square which has to be constant, यानी कि इस पूरे सर्किट का जो टोटल एनर्जी है वो हमेशा कांस्टेंट ही रहने वाला है। अब यहां पे क्या करेंगे, इसको दोनों तरफ डिफरेंशिएट कर दीजिए। कुछ ऐसा ही आप फॉलो करते हैं एसएचएम में एनर्जी मेथड में, राइट। तो यहां पे दोनों तरफ आप इसको डिफरेंशिएट कीजिए तो आपको कुछ इस तरीके का इक्वेशन बनने वाला है। सिंपल डिफरेंशिएशन है, कुछ भी हाईफाई यहां पे नहीं है। अगर आप यहां पे ध्यान से देखें तो ये जो है ना D Q by D T और ये आपका स्मॉल आई, तो ये दोनों तो सेम बात ही तो है, तो इसको कॉमन लेके राइट साइड जीरो में मिला दीजिए। उसके बाद, उसके बाद अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो D I by D T है, जहां पे आई आपका क्या है, D Q by D T. So basically D I by D T is double differentiation, double differentiation of this charge, right. इस कैपिटल एल को यहां ले आइए तो आपका ये इक्वेशन बनता है D square Q upon D T square plus Q by L C is equal to zero.
कुछ इसको देख के याद आ रहा है? ऐसा ही डबल डिफरेंशिएशन वाला फॉर्म आपने एसएचएम में देखा था, जहां पे था d square x by d t square plus omega square x is equal to zero. तो उसी हिसाब से, उसी हिसाब से यहां पे भी ये जो आपका वन बाई एल सी है, ये कौन है? ये ओमेगा स्क्वायर है। यानी sir angular frequency is equal to one by root L C, जिसका मतलब टाइम पीरियड जिस कैपिटल टी की हम बात कर रहे थे तब से, वो आपको हो जाएगा two pi under root L C, right. और इस तरीके के इक्वेशन का जो सोल्यूशन होता है वो क्या होता था? X is equal to A sine omega t plus phi. तो उसी प्रकार से इसका जो सोल्यूशन हो जाएगा that is Q is equal to जो भी आपका एम्पलीट्यूड चार्ज है, मैक्सिमम चार्ज है, sine omega t plus phi. तो ये हो गया आपका मोस्ट जनरल इक्वेशन। अब बच्चों को जो सबसे तकलीफ वाली बात होती है कि सर ये फाई समझता नहीं है, तो बच्चा अब यहां पे मेरी बातों को ध्यान से सुनना, ठीक है। अच्छा सर, सर ये फाई क्या है? अगर हम अपने इस एग्जाम्पल की बात करें तो हमारे एग्जाम्पल में समय शून्य पे इस कैपेसिटर पे तो मैक्सिमम चार्ज ही है, मैक्सिमम चार्ज ही है, तो आप यहां से फाई की वैल्यू पता कर सकते थे। कैसे सर? तो ध्यान से देखिएगा, in this example at t equals to zero small q आपका कैपिटल क्यू के ही बराबर है, तो इस इक्वेशन में डालिए स्मॉल क्यू की जगह कैपिटल क्यू और टी की जगह जीरो डाल दीजिए, तो आपको फाई जो है वो पाई बाई टू निकल के आएगा, पाई बाई टू निकल के आ गया, राइट। अब इस पाई बाई टू को आप इस वाले इक्वेशन में डाल देंगे तो आपका जो चार्ज का इक्वेशन है वो बन जाएगा capital Q cos omega t, right. तो अगर आपको ये जो इनिशियल कंडीशन है, ये इनिशियल कंडीशन को डिफाइन करता है ये फाई। सिंपल सी कहानी है। फाई क्या बताता है कि सर समय शून्य पे कैपेसिटर पे कितना चार्ज था, राइट। तो इस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए ये इक्वेशन बन के आता है। आप इसे डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको करंट का इक्वेशन भी निकल के आ जाएगा। बात सही है? हाँ सर, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। चलिए आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मान लीजिए कि आपको किसी ने ये इक्वेशन दे दिया, तो ये इक्वेशन आपसे क्या कह रहा है, चीख चीख के आपसे ये क्या कहना चाहता है कि sir small q is equal to capital Q sine omega t plus thirty degree. अगर हम यहां पे समय को शून्य को टी को जीरो पुट कर दे तो ये आपका ओमेगा टी जीरो हो जाएगा, यानी कि आपका स्मॉल क्यू क्या आएगा, capital Q sine thirty degree, which means capital Q by two. तो ये थर्टी डिग्री क्या बताता है? ये थर्टी डिग्री ये बताता है कि सर समय शून्य पे कैपेसिटर पे मैक्सिमम चार्ज का आधा था, मैक्सिमम चार्ज का आधा था। That is the whole and sole purpose of this thirty degree information. Clear है, राइट? अच्छा, तो अगर हम अब पूरे चीजों को समराइज करें तो हमारे सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात निकल के आता है कि एक ऐसा मोमेंट होता है जब सिर्फ कैपेसिटर पे चार्ज होता है, there is no current.
एक ऐसा सिचुएशन भी आता है जब सर्किट में मैक्सिमम करंट होता है, there is no charge on the capacitor, और एक इंटरमीडिएट सिचुएशन होता है जब कैपेसिटर पे चार्ज भी होगा और सर्किट में करंट भी होगा। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि तीनों फोटो में जो टोटल एनर्जी है वो सेम होना चाहिए, यानी कि Q square by two C should be equal to half L I square should be equal to, इस केस में तो दोनों एनर्जी को ऐड करना पड़ेगा भाई साहब, क्योंकि आपका एनर्जी कांस्टेंट होना चाहिए, total energy is always constant. Clear है? यहां पे आपके पास एक जनरल इक्वेशन, ओमेगा की value, the third line complete electrostatic energy changes to complete magnetic energy या फिर vice versa in capital T by four time, शुरू में बताया था ना हमने, राइट। एंड एंड आपका कैपेसिटर पे एक बार इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी से दूसरी बार कंप्लीट इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी आने में जो टाइम लगता है that is T by two, and same goes for complete magnetic energy also. Clear है? अगर किसी बच्चे को इतनी जानकारी भी है, मुझे नहीं लगता कि टफ से टफ सवाल भी आपके लिए मुश्किल होना चाहिए, हालांकि इसमें टफ सवाल तो होता ही नहीं है। ठीक है, आपको यहां पे एक दो एग्जाम्पल दिखा देते हैं। ये आपका एक एग्जाम्पल है, अगर ये सवाल बच्चे को दे दे जिसे LC oscillation नहीं पढ़ा है तो उसको मुश्किल लगेगा, लेकिन अब आपको ये सवाल इजी लगना चाहिए। सवाल कहता है in a certain oscillating LC circuit the total energy is converted from electrical energy in the capacitor to the magnetic energy in 1.50 microsecond. तो सर ये तो अभी अभी हमने पढ़ा कि सर यूवी से यूबी होता है टी बाई फोर टाइम पे, यानी सर ये जो 1.5 है ना सर ये टी बाई फोर है। तो हमसे पहले पार्ट में पूछता है कि भैया कैपिटल टी कितना है, तो खत्म खेला, 1.5 तो टी बाई फोर के बराबर है, यानी सर टी सिक्स हो जाएगा, राइट। और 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 बी पार्ट में क्या बोलता है, how long after the magnetic energy is maximum will it be maximum again. तो ये तो भैया टी बाई टू है, तो टी तो निकाल लिया था, बाई टू करोगे तीन आंसर आ गया, खत्म खेला, राइट। एक और एग्जांपल देखिए, इन एन ऑसिलेटिंग, आप चाहो तो पॉज करके खुद से सॉल्व कर लो, ठीक है, लेकिन कमेंट में बताना भी कि आपसे हुआ कि नहीं। In an oscillating LC circuit in terms of the maximum charge Q naught on the capacitor, what is the charge on it when the energy in the electric field is one third of that in the magnetic field? अब ये सवाल आसान है लेकिन इसके लैंग्वेज में बच्चे फंस सकते हैं, तो भैया शुरुआत में, शुरू शुरू में जब आपको तकलीफ होती है तो डायग्राम बना लिया कीजिए। आपके पास एक कंडीशन क्या है कि भैया कैपेसिटर पे मैक्सिमम चार्ज क्यू नॉट है, तो आपके पास एक फोटो ये हो गया है। उसके बाद हम हमको एक इंटरमीडिएट सिचुएशन देता है कि भैया इस पे चार्ज भी है, इसमें करंट भी है, such that such that what is the charge on it, इस स्मॉल क्यू की वैल्यू क्या है when the energy in the electric field is one third of that in the magnetic field. यानी कि सर ये जो Q square by two C है, small q square by two C है, that should be equal to one by three multiplied by half L I square.
अब यहां पे ध्यान से देखिएगा सर, एनर्जी तो हमेशा कांस्टेंट होगा, यानी कि ये वाले फोटो में जो एनर्जी है Q naught square by two C that should be equal to इस वाले फोटो में जो टोटल एनर्जी है। हाँ जी सर लिख दिया, लेकिन सर हमें ये भी तो कंडीशन दिया हुआ है कि sir Q square by two C should be equal to one by three into half L I square. तो सर यहां से हम हाफ एल आई स्क्वायर को, इस वाले थ्री को अगर हम लेफ्ट में ले जाए तो सर हम हाफ एल आई स्क्वायर को लिख सकते हैं three Q square by two C. अब इस पर्टिकुलर इक्वेशन में हाफ एल आई स्क्वायर को three Q square by two C से अगर हम रिप्लेस कर दे तो मेरा काम बन नहीं जाएगा क्या जनाब? यहां से आपको क्यू की वैल्यू आ जाएगी capital Q naught by two and that is the answer, that is the answer. ठीक है, सो आई होप आपको LC oscillation अब डर नहीं लगेगा, सवाल कैसा भी हो, किसी भी लेवल का हो, कॉन्सेप्ट इतना ही लगता है और इत-, इसी स्टोरी लाइन में आपको चीजें ध्यान में रहनी चाहिए। ठीक है, चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे बने रहिए। Take care, wish you best of luck.